नमस्कार, मैं रविंद्र एक बार फिर आपके साथ आपके अपने YouTube channel home garden पे दोस्तों। और आज हम बात करेंगे Calendula Calendula के ऊपर। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ उसे कर लीजिए, क्योंकि हम गार्डनिंग रिलेटेड जो चीज़ें उन्हें अक्सर बताते रहते हैं। साथ ही कुछ हर प्लांट के बारे में हम समय समय पर आपको जानकारी देते रहते हैं। तो जो आप ये फ्लावर देख रहे हैं कैलेंडुला के ऑफिशियल येलो, और इसके हम आपको कुछ बेनिफिट और बताने जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों, कैलेंडुला जो है ये कंडेला सबसे बना है और ये मिस्र से लिया गया है। और कंडेला का मतलब होता है पहला दिन, और कुछ सूरज से भी संबंधित है, जैसे सूरज येलो होता है कुछ ऐसा ही इसका भी है। तो आज हम कैलेंडुला के सीड भी हार्वेस्ट करेंगे, कलेक्ट करेंगे अगले सीज़न के लिए। तो मैं आपको बताऊं कि भारत में ये आप इन्हें जुलाई अगस्त में बो सकते हैं और फिर आपके ये लेट नवंबर फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। और अभी भी आप इसे लगा सकते हैं, लेकिन अगर सर्दी ज़्यादा पड़ी तो फिर ग्रो, इसकी जो ग्रोथ है वो स्लो हो जाएगी। तो चलिए पहले मैं इसके कुछ हेल्थ बेनिफिट आपको बता दूं, उसके बाद हम इसके जो सीड हैं वो कलेक्ट करेंगे। तो कैलेंडुला एंटीबैक्टीरियल होता है, एंटी फंगस होता है। तो मुख्यतः इसका प्रयोग तेलीय रूप में क्रीम के पर्पज़ से किया जाता है। आप इसके फ्लावर्स को किसी बसा में मिला लीजिए, बसा से मतलब ऑयल से है। जैसे आप अगर सरसों का कैस्टर ऑयल यूज़ करते हैं या फिर आप नारियल का तेल यूज़ कर रहे हैं, उसमें आप मिला सकते हैं। आप मोम में मिलाकर आप एक क्रीम बना सकते हैं सर्दियों में, आपकी स्किन की ये केयर करेगी। और उसमें इसके कुछ फूल डालिए, मोम को गर्म कीजिए, पत्तियां निकाल दीजिए, इसका जो एसेंस है, रस है, वो आपकी क्रीम में मिल जाएगा। फिर उस क्रीम को आप सर्दियों में अपनी एड़ियों पर, हाथों पर, त्वचा पर यूज कर सकते हैं। तो आप देखिए ये जो सीड है ये पक गए हैं और आज हम इन्हें तोड़ेंगे अगले सीज़न के लिए। ये देखिए ये सीड अभी पकने वाले हैं, लेकिन ये सीड यहाँ जो ब्लैक हो गए हैं आप देख पा रहे हो। तो ये देखिए ये गिर गया। तो मैं आज इन्हें, ये देखिए बहुत सारे सीड हमारे पास हो गए हैं और इन सीड को अब मैं कुछ दिन, कुछ घंटे धूप में रखूँगा। तो आप इन्हें और पास से देखिए, ये पंद्रह से बीस सीड हैं और फिर हम इन्हें कुछ घंटे धूप लगाकर एक प्लास्टिक के बैग में, पॉलीथीन में पैक करके अगले सीज़न के लिए रख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों इस जानकारी से आपको लाभ होगा और आप जो कैलेंडुला इसके सीड कलेक्ट कर सकेंगे, साथ ही आप इसका बेनिफिट भी ले सकेंगे। तो धन्यवाद इन्हीं शब्दों के साथ। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, Share करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। मुझे इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट का। तो धन्यवाद इन्हीं शब्दों के साथ। Thank you.